जय हिंद। आज हम लोग शॉर्ट में SSC MTS 2022 के वैकेंसी को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं और देखेंगे SSC MTS 2022 का जो 18 से 25 सालों के लिए जो वैकेंसी था आपका नौ हज़ार तीन सौ उनतीस था और वहीं अठारह सौ सत्ताईस के लिए आपका छब्बीस सौ पैंसठ था। बहुत लोग आपको बहुत चीज़ बताएंगे, एक ही कट ऑफ दोनों में बताएंगे, जबकि ऐसा नहीं है, दोनों का अलग अलग कट ऑफ होगा। दोनों का कट ऑफ, इसका कट ऑफ जो होगा आपका अठारह से सत्ताईस वालों का कट ऑफ जो होगा काफ़ी हाई होगा आपका अट्ठारह से पच्चीस वालों के लिए एज कंपेयर जो भी हो आपका। और बता दें कि यहाँ पे जो आपका कोट कट ऑफ जो होगा आपका लोएस्ट कट ऑफ जो होगा आपका हाईएस्ट कट ऑफ जो होगा आपका एक सौ पाँच प्लस एक सौ पाँच से ज़्यादा नहीं जाएगा आपका कैटेगरी में। अगर आपके नंबर है प्लस में तो आपका 105 प्लस से नहीं जाएगा। अगर आपका लो कट ऑफ जोन है तो आपका जो है आपका 95 नंबर है तो आराम से आपका हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि सब चीज़ के लिए आपका 110 ही कट ऑफ जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैं बता दूं कि जैसे कि यहाँ पे आप मैं शॉर्ट में सबको निपटा देता हूँ कि जैसे कि आपका यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैं दिल्ली का ही बात करता हूँ, दिल्ली में आपको लगभग जो आपका दो हज़ार एक सौ अड़सठ सीट है, दो हज़ार एक सौ अड़सठ सीट है। इसका मतलब कि वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है। अगर वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है तो यहाँ पे कट ऑफ क्या हो जाएगा, कट ऑफ ऑटोमेटिकली क्या होगा, थोड़ा सा लो हो जाएगा। लेकिन दिल्ली एक ऐसा रीजन है कि जहाँ पे कट ऑफ वैकेंसी के अनुसार नहीं बढ़ता है, क्योंकि प्रायोरिटी सबकी ज़्यादा होती है, प्रायोरिटी सबकी हाई होती है। दिल्ली क्या है, दिल्ली एक हेडक्वार्टर है, पूरे इंडिया का हेडक्वार्टर है, काम बहुत ज़्यादा है वहाँ पर, ऊपर से जो फैसिलिटी बहुत ज़्यादा है, सब चीज़ का मेट्रो फैसिलिटी है, बस फैसिलिटी है, लाइफ स्टाइल काफ़ी अच्छा है, एजुकेशन फैसिलिटी बहुत अच्छा है, आपका हेल्थ फैसिलिटी बहुत अच्छा है, और जो करंट गवर्नमेंट है दिल्ली की काफ़ी एकदम बहुत हेल्पफुल हेल्पफुल है और वर्क कर रही है आम आदमी के लिए, जहाँ पे आपको हॉस्पिटल का खर्चा नहीं देना है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल नहीं देना पड़ता था। तो ये सब चीज़ें आपको यानी आपको आम आदमी के लिए काफ़ी अच्छा था। इसलिए स्टूडेंट जो है आपका डायरेक्ट अट्रैक्ट होते हैं आपका इक्कीस सौ मतलब कि डायरेक्ट अट्रैक्ट होते हैं दिल्ली के लिए। ऊपर से जो दिल्ली की सैलरी भी होती है काफ़ी हाई होती है। दिल्ली की सैलरी जो है वहाँ पे आपका पर कैपिटा डिमांड ज़्यादा है तो यहाँ पे सैलरी भी क्या होती है, हाई होती है दिल्ली की। इसलिए लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि हम दिल्ली में रहेंगे, दिल्ली में रहेंगे। और साथ में एक और रीज़न है कि अगर आपका ये नौकरी फिक्स हो जाता है ना तो आप डायरेक्ट यूपीएससी का तैयारी कर लेते हैं या फिर एसएससी का तैयारी कर लेते हैं। एसएससी सीजीएल का डायरेक्ट यानी लेवल सेवन लेवल एट के लिए आप तैयारी करने के लिए जाते हैं दिल्ली के लिए, जो कि आपको दिल्ली आपको जो कि एमटीए जो आपको एक बेस बना देता है कि आप दिल्ली में जा सकते हो, आपको एक पैसा मिल जाता है, खुद का पैसा होता है जिससे आप खुद के पैसे से आप अपना अपना खुद का खुद का आप क्या कर सकते हैं, आप कोचिंग ले सकते हैं, अपने टीचर से पढ़ सकते हैं, किसी से पैसा मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। SSC MTS वो स्टेज प्रोवाइड कर देता है। ऐसा नहीं है कि सबका सपना SSC MTS SSC MTS यही देते हैं कि मेरा एक बेस बन जाए, एक बेस बन जाए मतलब कि एक पैसे का बेस हो जाए, एक पैसे का बेस हो जाए, उसमें मैं जो डिसीजन लूँ वो डिसीजन मेरा आगे जो भी हो कोई बोलने वाला नहीं हो कि तुमने ये पैसा बर्बाद कर दिया, तुमने वो पैसा बर्बाद कर दिया, ऐसा वैसा। तो इसीलिए होता है आपका लोग दिल्ली को प्रेफर ज़्यादा करते हैं, दिल्ली को प्रेफर करते हैं कि उनको जो पैसा मिलेगा SSC MTS से वो क्या करेंगे, वो कोचिंग, कोई भी कोचिंग, चाहे यूपीएससी को कोचिंग ज्वाइन करेंगे, चाहे आपका एसएससी का कोचिंग ज्वाइन करेंगे, लेवल सेवन के एएसओ पोस्ट के लिए आप देखेंगे डायरेक्ट, अगर कोई भी आपका लेवल वन हो गया तो वो सीधा सीधा अगर अगर आपका SSC MTS में हो जाता है तो सीधा सीधा एसएससी के हाईएस्ट ग्रेड पे वाले जॉब को वहाँ पर देखने वाले हैं, ये होती है।
ये चीज़ मैंने बता दिया कि दिल्ली की कट ऑफ क्यों जाती है। दिल्ली की कट ऑफ इक्कीस सौ अड़सठ है, तो इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे दिल्ली की कट ऑफ जाएगा हंड्रेड के नीचे चला जाएगा, हंड्रेड के नीचे नहीं जाएगा, ये आपका एक सौ पाँच के आसपास रेंज में घूमेगा और ये हाई कट ऑफ जोन में आ जाएगा दिल्ली, ये बात है, ठीक है। बाकी जो बाकी स्टेट का वैसा कुछ वैसा कुछ डिमांड नहीं होता है, ठीक है। बाकी स्टेट में हो गया तो हो गया, मजबूरी होता है जाना, लेकिन दिल्ली जो एक ऐसा स्टेट होता है जो कि डिमांड में होता है, ठीक है, हाईली डिमांड में होता है। अगर नहीं भी आके नहीं तो आपका जो पहला प्रेफरेंस हो गया, सेकंड प्रेफरेंस हो गया, थर्ड प्रेफरेंस में आता ही आता है दिल्ली। किसी भी स्टूडेंट, हर स्टूडेंट का सपना होता है कि वो एक बार दिल्ली चल जाए, एक बार दिल्ली वो चला जाए। तो इसलिए जो है दिल्ली की कट ऑफ जो होती है हाई होती है। और बाकी राजस्थान का कट ऑफ हाई इसलिए होता है, बाकी सब जगह कट ऑफ जो हाई इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे वैकेंसी कम है। अगर वहाँ वैकेंसी बढ़ा दिया जाए ना तो वहाँ पे कट ऑफ डिक्रीज हो जाएगा, लेकिन दिल्ली एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे वैकेंसी अगर इंक्रीज है तो वहाँ पे कट ऑफ जो होगा वहीं वहीं पे स्टेबल रहेगा। दिल्ली का कट ऑफ वैकेंसी हाई या लो से कोई मतलब नहीं रहता है। अगर वैकेंसी है उतने ज़्यादा लोग दिल्ली में आते हैं, उतने ज़्यादा लोग प्रेफर प्रेफर करते हैं। अगर बहुत बहुत मैक्सिमम जो होते हैं वो मैक्स देखिए मैक्सिमम स्टूडेंट क्या करते हैं, पहला प्रायोरिटी रखते हैं, दूसरा प्रायोरिटी अपने होम स्टेट को रखते हैं। लेकिन बहुत लोग ऐसे भी होंगे कि अपना पहला प्रायोरिटी होम स्टेट रखते हैं, दूसरा प्रायोरिटी आपका दिल्ली रखते हैं, लेकिन रखते ज़रूर हैं, ठीक है। लेकिन जो पहला प्रायोरिटी जो होम स्टेट वाले हैं वो बहुत कम होते हैं, पहला प्रायोरिटी बहुत ज़्यादा होते हैं जो दिल्ली को पहला प्रायोरिटी रखते हैं, बहुत ज़्यादा मिलेंगे। तो इसलिए दिल्ली की वैकेंसी के साथ साथ दिल्ली की कटअप भी बढ़ती जाती है। रेस्ट मैं इतना दिल्ली के लिए बहुत ज़्यादा बोल दिया। बाकी जो है आपका राजस्थान, राजस्थान में पच्चीस पच्चीसवीं वैकेंसी है, तो इसका मतलब है कट ऑफ यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई जाएगा। राजस्थान में बहुत सारे कोचिंग है, बहुत सारे इंस्टीट्यूट है, तो यहाँ पे कट ऑफ ऑलरेडी क्या होगा, काफ़ी जाने वाला जाना है। उत्तराखंड का देखा जाए तो बहुत ही कम जाएगा, बहुत कम जाएगा, ठीक है। उत्तराखंड का टोटल मान लीजिएगा बहुत ही कम जाने वाला है। रेस्ट यहाँ पे जब बाकी जब यहाँ पे तो एवरेज स्ट्रीट, यहाँ पे एवरेज सीट है, तो यहाँ पे जो आपका जो कट ऑफ रहेगा ये भी एवरेज रहेगा, क्योंकि लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेफर करेंगे नहीं करेंगे, लेकिन वही क्या उनकी मजबूरी है कि करना। बाकी मुंबई का, मुंबई के लिए वेस्ट बंगाल के लिए क्या बता दूँ तो वेस्ट बंगाल का भी बहुत अच्छा अच्छा वैकेंसी है और यहाँ भी लोग आपको प्रेफर करने वाले हैं और यहाँ यूपी बिहार से लोग काफ़ी ज़्यादा प्रेफर करेंगे वेस्ट बंगाल को, क्योंकि पास में पड़ता है ना इसीलिए। और यूपी के पास में दिल्ली पड़ता है, जो जो उधर वाले होंगे तो वो दिल्ली भरेंगे, और जो इधर वाले होंगे इस साइड होंगे वो आपका यूपी के अपोजिट साइड में होंगे, जो बंगाल से टच कर रहा होगा तो वो आपका यूपी वाले भरेंगे। अब बिहार यूपी यूपी you, Bihar तो वेस्ट बंगाल भरते ही भरते हैं तीन या चार नंबर पे। झारखंड भी सिंपल सा है, यहाँ पे वैकेंसी थोड़ी सी कम है तो यहाँ पे कट ऑफ थोड़ा सा हाई देखने को मिल सकता है। उसके बाद जो ये सब हो गया मैं ऑलरेडी बता दिया हूँ। और अठारह सत्ताईस वाले ग्रुप का मैंने ऑलरेडी कट ऑफ का मैं डिसीजन दे दिया हूँ, ऊपर आप देख लीजिएगा। जस्ट जो इसमें बातें बातें होंगी आपके कैसे कि कैसे कैसे बढ़ेगा यहाँ पे।
प्रिपरेशन स्ट्रेटजी अब क्या होनी चाहिए, आपने ये क्वेश्चन देख लिया। अगर 2023 का आपको पता होगा 2023 में कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। पहले मैं आ, आने वाले एग्जाम को बता दूँ। आने वाला एग्जाम कौन सा हमारा एसएससी सीजीएल होगा, जो आ ही रहा है, आ ही गया है जुलाई में एसएससी सीजीएल। उसके बाद जो है एमटीएस फॉर्म भरवाने वाला है बहुत जल्द, ये ये भी एग्जाम है। और सीएचएसएल का हम लोगों ने फॉर्म भर भर रखा है। तो तीन एग्जाम बैक टू बैक आने वाले हैं इसी 2023 में। तो अभी क्या करना है आप लोग को, अभी करना है एमटीएस को फोकस, एमटीएस, क्योंकि सीएचएसएल आप फोकस नहीं करेंगे क्योंकि वहाँ पे सोलह सौ वैकेंसी है और बहुत ज़्यादा तामझाम है सी एच एल में। सबसे सिंपल सा ईजी है एमटीएस। आपको क्या करना है, इंग्लिश और जीके पढ़ना है, मैथ्स रीजनिंग पे बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। मैथ्स रीजनिंग आप ऐसे भी जाओगे तो दे दोगे, कट ऑफ क्वालिफाई कर जाओगे, लेकिन मेन फोकस करना है इंग्लिश और जीके पे। इंग्लिश और जीके पे इस बार का देखे हैं कि जो भी जो भी क्वेश्चन इस बार पूछा गया है उसको direct same to same question जो होगा आपका अगले बार पूछा जाएगा, same to same level same रहेगा, ठीक है। तो मेरा क्यों ना काम होगा कि हम जो इस बार पूछा गया S S C M T S दो हज़ार बाईस में जो भी क्वेश्चन इंग्लिश और जीके के पढ़े उनको हम बाई हार्ट कर लें, टोटल पूरी तरह से रट लें, ताकि अगला वाला कंपटीशन जो भी हो काफ़ी मेरे लिए, किसी और के लिए टफ हो लेकिन मेरे लिए थोड़ा सा आसान हो जाए, ठीक है। तो इसलिए मैं कहूँगा आपको क्या करना है, आपको है एसएससी जो एमटीएस का यहाँ पे शिफ्ट वाइज एनालिसिस किया हुआ है जीके का, आप उसको देखिए। SSC M T C H C G L C H S L का मैंने भी जीके को, जीके का मैं कर रहा हूँ, जीके का शिफ्ट वाइज एनालिसिस किया हूँ, आप उसको भी देख लीजिए, ठीक है। अभी हम लोग के पास आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइएगा, वीडियो सेक्शन में जाइएगा तो M T S M T S का सेट जो है आपका तीन शिफ्ट तीन शिफ्ट का मैंने करा दिया है। टोटल संतावन शिफ्ट के एग्जाम हुए थे और इस संतावन के संतावन शिफ्ट के जीके को मैं जल्द ही चार पाँच दिन में कंप्लीट कर दूंगा, टोटल संतावन में। आपको इसको देख जाना है, मैं एक एक दिन में पाँचवा वीडियो बनाऊंगा और अपलोड कर दूंगा। आपको संतावन के संतावन शिफ्ट को आपको देख लेना है जीके को, और इसको एक ही बार नहीं देखना है, इसको तीन चार बार देख लेना है ताकि आपके माइंड में पूरी तरह से याद हो जाए। उसके बाद जो है इंग्लिश की स्टडी मैं बता रहा हूँ, S S C G K, S S C के इंग्लिश यानी एम टी एस का जो इंग्लिश है, जो भी एम टी एस में इंग्लिश के मैंने सात सात पार्ट में डिवाइड किया है। पहला आपका है, आप में क्या पूछता है एस एस सी इंग्लिश के एम टी एस में जो पूछा गया था आपका, पहला था सिनोनिम्स पूछा गया था, एंटोनिम्स पूछा गया था, फिर आपका वन वर्ड पूछा गया था और आइटम्स पूछा गया था। नैरेशन वॉइस से पूछता नहीं है, लेकिन अगर पूछ दिया तो क्या करेंगे, तो अगर पूछा होगा तो ठीक है, नैरेशन वॉइस को पूछा होगा तो उसको हम एक साथ देख लेंगे। उसके बाद जो है आपका यहाँ पे जो पूछा गया था फिल इन द ब्लैंक्स होता है, फिर आपका करेक्ट और इनकरेक्ट होता है, फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, करेक्ट इनकरेक्ट होता है, ठीक है, करेक्ट करेक्ट करेक्शन होता है, इनकरेक्ट वाला होता है। उसके बाद जो पूछता है यहाँ पे आपका जो पूछता है, अगर I think जो है क्लोज टेस्ट पूछता है, क्लोज टेस्ट। तो इन सब का अलग से हम लोग क्या करेंगे, इन सबको अलग से हम एक साथ क्या करेंगे, हम जैसे कि एंटोनिम का एक एंटोनिम का पूरा एक, एक वीडियो बना देंगे जिसमें सारे एमटीएस के एंटोनिम्स पूछा गया है, सारे सिनोनिम्स वाले वीडियो एक जगह बता देंगे एमटीएस का, सारा फिल इन the blank एक साथ रख लेंगे, सारा क्लोज टेस्ट हम लोग एक साथ रख देंगे। तो ऐसा ऐसा करेंगे ना तो आपको एक ही बार में आपको एमटीएस के सारे के सारे इंग्लिश के इंग्लिश के क्वेश्चन बहुत आसान लगने लगेंगे नेक्स्ट टाइम के लिए। तो ऐसा हम लोग सोचे हैं। तो ये होगा आपका इंग्लिश का स्ट्रेटजी प्रिपरेशन आने वाले के लिए। लेकिन इस बार देख लीजिए, इस बार जैसे जन, जनरल you unreserved का जो अनरिजर्व का कैटेगरी का जो आपका कट ऑफ जाने वाला है, ज़्यादा से ज़्यादा कितना जाएगा, I think 105 plus रहेगा, 105 प्लस। ओबीसी का अगर आपको लाना है तो आपको इस बार लाना होगा एक सौ <coughs> सॉरी एक सौ हंड्रेड प्लस लाना पड़ेगा। अगर एस सी एस टी के हैं तो आपको 90 प्लस, एस सी एस टी और, और क्या कहते हैं ई डब्ल्यू एस हैं तो आपको 90 प्लस का टच करना है। अगर आप पी एच वाले हैं तो ये आपको 75 प्लस करना है। लेकिन अगले बार ये सिनेरियो चेंज हो जाएगा, अगले बार अनरिजर्व में है, इस बार 105 करना है तो अगले बार 112 करना पड़ेगा, चाहे 115 करना पड़ेगा। अगर ओबीसी है पिछले इस बार है तो पिछले अगले बार क्या करना है, सोलह सौ वैकेंसी है तो अगले बार हमको 110 के आसपास ले जाना है ओबीसी के लिए। एस सी एस टी है तो आपको 100 पार करना पड़ेगा कैसे भी, और E W S P H वाले हैं तो आपको 95 पार करना पड़ेगा, तब जाके आपको अगले बार के लिए S S C M T S हो सकता है क्वालिफाई हो जाए। क्योंकि 1600 वैकेंसी अगर हम बात करते हैं, ये 1600 वैकेंसी के हिसाब से है, जो 115 110 मैंने बता रहा है वो 1600 वैकेंसी के हिसाब से है। अगर वैकेंसी बढ़ जाती है ज़्यादा से ज़्यादा कितना बढ़ेगा, I think ज़्यादा 3 गुना हो जाएगा, तो सोलह तीन अड़तालीस यानी आपका 4500 के आसपास वैकेंसी हो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन चांसेस बहुत कम है क्योंकि इतनी जल्दी वैकेंसी डिपार्टमेंट में नहीं होगी, क्योंकि 12,000 ऑलरेडी आपका भरा जाएगा, 12,000 जो है इस बार भर जाएगा। तो और भी अगर ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच वैकेंसी खाली रहेंगी। और let's hope देखते हैं कितना, let's hope देखते हैं कितना आपका इस बार वैकेंसी बढ़ता है। लेकिन मैंने आपको इंग्लिश और जीके की स्ट्रेटजी बता दी है, आप इस हिसाब से चलिएगा तो आपका आने वाला जो होगा कट ऑफ आपके रेंज तक आप पहुंच जाएंगे, क्योंकि जीके और इंग्लिश आपके यहाँ पे गेम खेलने वाला है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जो भी आपको डाउट हो आप मेरे को पूछ सकिएगा, पूछ लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।